Good morning my dear friends, सुबह के चार बज गए हैं और डेली की तरह मैं आज भी उठी हूँ। फेस वॉश करके हल्के गुनगुने पानी से अपने थायराइड की पिल्स खा करके और अब मैं पढ़ने बैठ गई हूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोग के सारे क्वेश्चंस के ही आंसर दूँगी। एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि दीदी आप क्या कर रही हैं, किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रही हैं। तो मेरा अभी बीएड का फाइनल ईयर है और मैं टेट की प्रिपरेशन करती थी सेल्फ स्टडी, बट क्योंकि मेरे यहाँ अप्रैल में इंगेजमेंट है मेरे देवर की और मई में शादी है और मैं घर पे अकेली बहू हूँ तो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अभी सारे गेस्ट भी आने लग जाएंगे, तो इसीलिए मैं अभी टेट की प्रिपरेशन रोक करके सिर्फ अपने बीएड के लिए ही पढ़ाई कर रही हूँ, क्योंकि अभी मेरा असाइनमेंट वर्क भी कंप्लीट नहीं हुआ है और बहुत सारा पढ़ना भी है। मुझे नहीं पता कि शादी के दिन कहीं किसी एग्ज़ाम का डेट ना पड़ जाए, तो इसीलिए मैं अपनी तैयारी इसी बीच कर लेना चाह रही हूँ और अभी सिर्फ बीएड के लिए ही पढ़ाई कर रही हूँ। सेकंड, आप लोग पूछते हैं कि आप जॉइंट फैमिली में हैं या फिर अकेले रहती हैं। तो मैं घर की बड़ी बहू हूँ। घर में मेरे पापा, मम्मी, देवर, हस्बैंड और मेरे दो बच्चियाँ हैं। पापा मेरे यहाँ पे नहीं रहते हैं प्रॉपर, क्योंकि वो एसआई हैं और अभी उनकी पोस्टिंग सिद्धार्थनगर में है। देवर का अभी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, तो वो कोविड के टाइम से दो साल से घर पे ही रहते हैं। और हस्बैंड मेरे टूर पे जाते रहते हैं, तो मतलब एक महीने में लगभग पंद्रह दिन उनका टूर ही रहता है। तो घर पे मैं, मम्मी, दोनों बच्चियाँ, मेरे देवर, मेरे हस्बैंड और पापा भी कभी-कभी रहते हैं। और घर का ढेर सारा काम और इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है मेरे ऊपर। थर्ड क्वेश्चन आप लोग करते हैं कि दीदी आप कहाँ से हैं। तो मैं हूँ यूपी उत्तर प्रदेश में गोरखपुर से। गोरखपुर आप सब जान ही रहे होंगे, ये योगी आदित्यनाथ जो हमारे सीएम हैं उनका शहर है और मैं वहीं से हूँ। मेरी पढ़ाई भी गोरखपुर से ही हुई है। गोरखपुर के केंद्रीय विद्यालय से मैंने सेकंड से, सेकंड नहीं थर्ड से ट्वेल्थ तक मैंने केंद्रीय विद्यालय से पढ़ा है। उसके बाद बीकॉम और एमकॉम मैंने यूनिवर्सिटी से किया है। बीकॉम और एमकॉम में मेरा सब्जेक्ट रहा है मार्केटिंग और अभी मैं बीएड कर रही हूँ और बीएड में भी मेरा सब्जेक्ट है कॉमर्स। मेरी शादी को चार साल हो गए हैं और मेरी दो बच्चियाँ हैं। अभी दूसरी बच्ची मेरी दिसंबर में ही हुई है, मीन्स तीन महीने पहले। तो मेरे पास भी बहुत सारा काम रहता है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है घर में हर एक चीज़ की, पर सब कुछ मैनेज करना ही पड़ता है। हम विमेंस के पास ना भगवान ने एक बहुत ही अच्छा हथियार दिया है हमें, हर मुश्किल से लड़ने का हमारा हथियार है हमारी हिम्मत।
आप सिर्फ अपना हिम्मत बनाए रखिए, अपना हौसला मत हारिए, बड़ी से बड़ी मुश्किल को भी आप इजीली पार कर जाएंगी। आप लोग मुझे इतने सारे कमेंट करके जो अपनी प्रॉब्लम बताती हैं, सीरियसली मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मुझे इतने सारे मैसेजेस आएंगे और मुझे बहुत ही बुरा फील हो रहा था। कल रात को मैं यही सब सोच रही थी कि, कि हमारे देश में कितनी सारी विमेंस हैं जो सफ़र कर रही हैं डेली के प्रॉब्लम से, जो मतलब खुद से परेशान हैं, लड़ रही हैं सबसे, अपने लिए, अपने अस्तित्व के लिए लड़ रही हैं। आप लोग जब मुझे अपनी प्रॉब्लम बताती हैं ना, तो मैं इसीलिए चाहती हूँ कि आपको अच्छे तरीके से समझा पाऊँ, क्योंकि मुझे बहुत ही बुरा फील होता है कि यार मतलब एक तो इतनी सारी जिम्मेदारियाँ अच्छे तरीके से कर रही हैं, उसके बाद भी अपने लिए कुछ करना चाहती हैं और वो भी नहीं कर पा रही हैं। मैं कल अपने हस्बैंड से इसी टॉपिक पर डिस्कस कर रही थी कि हमारे इंडिया में कितनी बड़ी प्रॉब्लम है विमेंस की, कि शादी होने के बाद टोटली डिपेंड हो जाना पड़ता है। शादी हो गई मीन्स फ्रीडम ख़त्म हो गई, टोटली दूसरों के राय पे चलना पड़ता है, अपना कुछ डिसीज़न ही नहीं रहता है। पर अगर आप दूसरों के राय पे चलती रहेंगी तो दूसरे आपको चलाते ही रहेंगे। आप मना करना सीखिए, आप उनको रोकिए। आप जितना दबेंगी आपको उतना ही दबाया जाएगा। आप काम करिए, अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से करिए, पर अपने और अपनों की खुशी के लिए, अपनों की खुशी के लिए अपना खुशी को नेगलेक्ट मत करिए। एक ही जीवन मिला है और इसको सिर्फ दूसरों को खुश रखने में मत बिताइए। अपने लिए आप स्टैंड लीजिए। आप जिसके लिए सब कुछ कर रहे हैं उसको आपका इम्पोर्टेंस पता होना चाहिए। आपके आसपास जो भी हैं, आपके हस्बैंड, आपके बच्चे, आपके इन-लॉज, इन लोगों को आपका इम्पोर्टेंस पता होना चाहिए। तो अगेन गुड मॉर्निंग, मिलती हूँ मैं फिर कल के वीडियो में आप लोगों से।